राज्य सरकार ने नमामि गंगे अभियान का नाम बदलकर अब जल गंगा संवर्धन अभियान कर दिया है। इसके तहत इंदौर जिले में व्यापक कार्य योजना तैयार की गई है। नदी और तालाबों के आसपास से अतिक्रमण हटाने के साथ ही सीवरेज का पानी इन जल स्रोत में जाने से रोकने की कवायद की जाएगी। देखिए ये खास रिपोर्ट। राज्य सरकार ने प्रदेश में 5 जून से नमामि गंगे अभियान प्रारंभ करने की घोषणा की थी। इस अभियान के तहत नदी, तालाब और जल स्रोत सहेजने के साथ ही उनके आसपास होने वाले अतिक्रमण हटाने पर फोकस किया गया है। लेकिन बुधवार को ही राज्य सरकार ने इस अभियान का नाम बदलते हुए जल गंगा संवर्धन अभियान कर दिया है। अब प्रत्येक जिले में इस नाम से ही अभियान चलाया जाएगा, जिसमें नदी, तालाब और कुएं बावड़ी सहेजने का कार्य किया जाएगा। इंदौर जिले में इसे लेकर व्यापक कार्य योजना तैयार कर ली गई है। कलेक्टर आशीष सिंह ने जानकारी देते हुए बताया कि ग्रामीण क्षेत्रों में छप्पन तालाब चिन्हित किए गए हैं। इसके अलावा शहरी क्षेत्र के नदी और तालाबों पर हुए अतिक्रमण भी चिन्हित कर लिए गए हैं।
जो नमामि गंगे अभियान था उसका नाम जल गंगा संवर्धन अभियान शासन के द्वारा किया गया है, नाम रखा गया है। और जल गंगा संवर्धन अभियान के तहत जो गाइडलाइंस दी गई हैं उन पे हम लोग बहुत गंभीरता से काम कर रहे हैं। आज से वो अभियान प्रारंभ हो गया है। लगभग हम लोगों ने अभी तक जो कान और सरस्वती और हमारे जो तालाब हैं उन पे लगभग सभी पे अतिक्रमण चिन्हांकित करने की तैयारी की तैयारी पूरी हो गई है हमारी। अतिक्रमण चिन्हांकित हो गए हैं, बहुत जल्दी ही नोटिस देकर इनको हटाने की कार्रवाई भी प्रारंभ कर दी जाएगी। इसके साथ साथ नदी और तालाबों में जो सीवर मिल रहा है उसको मिलने से रोकने की कार्य योजना भी हमारी तैयार है, उस पर भी कई जगहों पर काम प्रारंभ हो गया है। ग्रामीण क्षेत्र में हमारे लगभग छप्पन तालाब हमने लिए हैं जिन पर से अतिक्रमण हटाकर प्लांटेशन करके और सीवर रोक के उनके भी सौंदर्यीकरण का काम इस अभियान के तहत चल रहा है। हम लोग कोशिश करेंगे कि इंदौर में सबसे अच्छा काम इस अभियान में हो और शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों में जल जल संरचनाओं का उन्नयन इसके तहत किया जाए।
जानकारी के मुताबिक चिन्हित किए गए अतिक्रमण को हटाने के लिए राजस्व अधिकारियों ने नोटिस जारी कर दिए हैं। नोटिस का समय सीमा समाप्त होते ही सभी अतिक्रमण हटाकर नदी तालाब के किनारे पौधारोपण भी किया जाएगा। Bureau report, MP news, Indore.